तो दोस्तों, आज अगस्त की इकतीस तारीख है और ये जो छोटा सा वीडियो है, ये morningvlog या मॉर्निंग रूटीन को लेकर है। सुबह के समय मेरे दिन की जो शुरुआत है वो साढ़े पाँच छः बजे हो जाती है, जैसे ही छः बजे के आसपास रोशनी होती है। अभी कुछ सात, साढ़े सात बजे का समय है और सूरज जो है वो निकलने वाला है। मेरे दिन की शुरुआत ऑलरेडी एक डेढ़ घंटा पहले हो चुकी है। ये जो आप प्लांट्स देख रहे हैं, इस तरह से सबसे पहले ये देखिए, ये घर का जो मेन एंट्रेंस का गेट है और उधर वो बाहर का मेन गेट है। तो इस तरह से जैसे ही मैं सुबह के समय घर से बाहर निकलता हूँ तो ऐसे कुछ प्लांट्स की लुक रहती है। हो सकता है आपको इस समय यहाँ पर थोड़ी सी रोशनी कम महसूस हो, लेकिन जैसे ही दिन चढ़ने लगेगा वैसे ही यहाँ पर जो रोशनी है वो बढ़ने लगेगी। इन सभी पौधों को, जो भी मेरे इस तरफ वरांडा में पौधे हैं, इन सभी प्लांट्स को आधे से एक घंटे की डायरेक्ट सनलाइट मिलती है। तो ये सभी के सभी शेड लविंग प्लांट्स हैं। और इस तरफ की साइड पर जो मैं प्लांट्स कुछ दिन पहले नए लेकर आया था या आपके साथ वीडियो शेयर की थी, उनको अभी मैंने अपनी जगह पर प्लेस नहीं किया। दूसरा, बहुत से पौधों की repotting जो है वो पेंडिंग है। सबसे पहला काम रहता है मेरे घर में जितने भी टू व्हीलर रहते हैं उनको बाहर निकालना। इस तरह से मैं इन टू व्हीलर्स को बाहर निकाल देता हूँ, ये बाहर की साइड पर रहते हैं और यहाँ पर आपके साथ वीडियो शेयर करता हूँ, तो ये प्लेस मुझे खाली चाहिए होता है। उसके बाद दूसरा जो काम रहता है वो प्लांट्स को पानी देना। ऑलरेडी मैं पानी दे चुका हूँ। ये, ये जो पाइप है तो थोड़ा छोटा सा पाइप है, इसका मैं दो जगह यूज़ करता हूँ। एक तो मेरे ग्राउंड फ्लोर में यहाँ पर जितने भी प्लांट्स रहते हैं इसका यूज़ किया जाता है। दूसरा फर्स्ट फ्लोर पर जो मेरे प्लांट्स हैं, ये देखिए फर्स्ट फ्लोर ऊपर की तरफ, यहाँ पर जो भी मेरे प्लांट्स रहते हैं इन सभी को इसी पाइप से पानी देता हूँ। तो इस तरह से इसके मैंने दोनों तरफ जो है ये जो नोज़ल है वो लगा रखा है और एक नोज़ल यहाँ पर फिट किया है। क्या प्रॉब्लम आती है, बार बार जो ये नोज़ल है ये लूज़ हो जाता है और बाहर की तरफ निकल जाता था, इसलिए इसको क्लम्प से टाइट किया है। तो इसका जो दूसरा साइड है पाइप का वो मैं इसके अंदर इस तरह से लगा देता हूँ ताकि ये बार बार निकले ना और इसका यूज़ किया जाता है। तो इस तरह से अगर आपको भी प्रॉब्लम रहती है तो आप ये काम कर लीजिए, इस तरह से नोज़ल को फिट कीजिए। जब तक गर्मी का सीज़न रहता है पानी देने के बाद जो प्लांट्स को है वो शॉवर किया जाता है, लेकिन जैसे जैसे सर्दी का मौसम आने लगेगा, थोड़ा सा क्लाइमेट चेंज होने लगेगा, तो डेली शॉवर करना मैं प्लांट्स को बंद कर दूंगा। डेली शॉवर से ये बेनिफिट रहता है कि जो लीव्स हैं वो क्लीन रहती हैं, सभी की सभी जो लीव्स हैं वो देखिए आपको हेल्दी दिखाई देंगी, सभी की सभी पत्तियां क्लीन रहती हैं और पौधे जो हैं वो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस अच्छे से कर पाते हैं। इसके अलावा जो एक चीज़ मैं अपने हाथ में हमेशा रखता हूँ, गेट की आवाज़ आई है, देखते हैं कौन आया। तो ये देखिए, सत श्री अकाल जी, सत श्री अकाल। तो ये प्रीति है, वाइफ है मेरी, आपको बहुत बार मैंने वीडियोस में दिखाया भी है। तो ये अभी गुरुद्वारा साहब से आई हैं और मेरा तो नास्तिक हूँ बिल्कुल, बहुत ही कम जा पाता हूँ क्योंकि सुबह के समय मेरे पास समय ही नहीं बचता जाने का। आपके साथ अभी वीडियो शेयर करूँगा, वीडियो शेयर करने के बाद मेरे जो है वो काम पर जाने का समय हो जाएगा।
तो हम बात कर रहे थे कि इस तरह से मैं कटर रखता हूँ अपने पास। ये देखिए दो तरह के जो कटर्स हैं मैं ऑलरेडी अपने पास रखता हूँ। एक थोड़ा सा बड़ा कटर है, एक थोड़ा सा छोटा है। इसको स्मॉल ब्रांचेस को कट करने में काम आता है। थोड़ी सी जो मैच्योर ब्रांचेस रहती हैं वो इस कटर से कट की जाती हैं। इसके अलावा एक बड़ा सीज़र भी है मेरे पास, कभी कभार अगर उसका यूज़ करना पड़ता है तो उसका यूज़ किया जाता है। एक काम मैं जो हाथों हाथ कर देता हूँ वो ये कि कोई भी ओवर ग्रोन प्लांट्स रहते हैं जिनकी एक्स्ट्रा ग्रोथ की रिक्वायरमेंट नहीं रहती, इस समय पर उनको मैं कट कर देता हूँ। कुछ आधा एक घंटा इस काम में मुझे लग जाता है, लेकिन ये काम रूटीन में नहीं करना पड़ता। हर 10 से 15 दिन में ऐसा कुछ करना पड़ता है जो प्लांट्स की ग्रोथ निकल कर आती है उनकी कटिंग करना। तो इस तरह से कटिंग करने से ये प्लांट्स अपने आप को एक जो शेप है वो मेंटेन कर पाते हैं। इसी तरह से कुछ एक और प्लांट्स भी हैं मेरे गार्डन में जिनको मैंने काफ़ी समय से कट नहीं किया, इनकी ग्रोथ ओवर हो चुकी है। देखिए ये सिल्की ओक है, इस तरह से बहुत खूबसूरत सा ये पौधा रहता है और बहुत लंबे समय से इस प्लांट को ना तो मैं रिपोर्ट कर पाया हूँ ना ही इसकी कटिंग की। बहुत समय से इसकी एक रिक्वेस्ट भी आई थी वीडियो शेयर करने पर, तो इस पौधे की मैं जल्द ही कटिंग करूंगा और आपके साथ जो इसकी रिपोर्टिंग है वो भी शेयर करूंगा। हालांकि इस प्लांट को सनलाइट चाहिए होती है और आप बहुत बार इस पौधे को रोड साइड नोटिस भी करते होंगे, तो इसको जल्द रिपोर्ट करूंगा, एक अच्छा सा पोट दूंगा और इसकी कटिंग करूंगा, फिर आपके साथ वीडियो शेयर करूंगा। उसके बाद कुछ जो प्लांट्स की लीव्स येलो रहती हैं उनको रिमूव करना ज़रूरी रहता है। इस तरह से देखिए ये जो येलो लीव्स हैं, जैसे हिबिस्कस में बहुत से क्वेश्चंस आते हैं कि लीव्स येलो हो रही हैं, तो इन लीव्स का येलो होने का कुछ क्लाइमेट में चेंज या टेम्परेचर में चेंज कह सकता हूँ रीज़न रहता है। दिन के समय धूप तेज़ निकल कर आती है और शाम के समय या रात के समय जैसे ही थोड़ा सा टेम्परेचर चेंज होता है, टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन होने लगती है, barish ka mausam है क्योंकि इस समय, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस रहता है। इसका एक रीज़न ये रहता है, इस तरह से जो लीव्स हैं वो येलो होने लगती हैं। एक ये मेरा नियॉन पोथोज है, मनी प्लांट की नियॉन वाली वैरायटी है। इसको मैंने बारिश के चलते यहाँ पर पिल्लर पर प्लेस कर दिया था। ये देखिए, लेकिन ज़्यादा तेज़ धूप मिलने से इसकी जो सभी लीव्स हैं वो झुलसने लगी हैं। ज़्यादा दिन के समय की तेज़ धूप ये प्लांट्स टॉलरेट नहीं कर पाते, तो इनकी सभी की सभी मैं लीव्स इस समय यहाँ से रिमूव कर दूंगा और इस प्लांट को वीडियो शेयर करने के बाद उठाकर थोड़ा शेडेड प्लेस में शिफ्ट करूंगा। नीचे और फर्स्ट फ्लोर पर पानी डालने के बाद, अच्छे से शॉवर करने के बाद इस पाइप को मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। इस तरह से ग्रिल की साइड में जो ये हुक रहता है, इस तरह से इस हुक के अंदर प्लेस कर देता हूँ। तो नेक्स्ट डे फिर मुझे जब ये पाइप चाहिए होता है मैं यहीं से निकाल लेता हूँ। अब आ चुके हैं हम फर्स्ट फ्लोर पर। फर्स्ट फ्लोर पर मेरे थोड़े कम पौधे प्लेस किए हैं, बहुत ज़्यादा कोई क्वांटिटी नहीं है प्लांट्स की, लेकिन फिर भी अच्छी क्वांटिटी है। इस तरह से ये देखिए, इस समय जो कुछ प्लांट्स बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करने लगे हैं, वो देखिए इस तरह से मधुकामिनी है।
ये आलामंडा का पौधा है। आलामंडा में भी देखिए इस तरह से ये सेमी वाइन रहती है इसकी और बहुत अच्छे से जो फ्लावरिंग है वो स्टार्ट हुई है। देखिए दूर से आपको दिखाता हूँ, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है। और कुछ दिन पहले इस चंपा के पौधे में हैवी फ्लावरिंग हुई थी। हैवी फ्लावरिंग के बाद अब इसके जो फ्लावर्स हैं वो स्पेंट होने लगे हैं, लेकिन नीचे से जो नए बर्ड्स हैं वो भी बनने लगे हैं। तो इसके लिए fertilizer पर जो वीडियो है मैंने ऑलरेडी आपके साथ शेयर किया है। एक प्लांट को जो कटिंग या प्रूनिंग की रिक्वायरमेंट है इस समय वो ये बोगनविलिया के पौधे हैं। बोगनविलिया के पौधे जो हैं ये मेरे ओवरग्रोन हो चुके हैं। इस तरह से देखिए आप, ये सभी के सभी पौधे ओवरग्रोन हो चुके हैं और इनको हार्ड प्रूनिंग की रिक्वायरमेंट है। अगर आप भी इस समय करना चाहते हैं तो इन पौधों की हार्ड प्रूनिंग कीजिएगा। कोशिश करूँगा मैं जल्द इसकी वीडियो आपके साथ शेयर करने की। और जैसे ही मौसम में अब मानसून के बाद का सीज़न आएगा फिर से ये पौधे अच्छे से फ्लावरिंग करने लगेंगे। एक जो प्लांट आपके साथ मैं स्पेशली शेयर करना चाहता हूँ वो देखिए ये टिकोमा ड्वार्फ है। कुछ दिन पहले मैंने इसकी रिपोर्टिंग की थी। ये रेड सॉइल में लगा हुआ पौधा था। इसकी मैंने इस तरह से 10-12 इंच गमले में पूरा बेयर रूट करके इस पौधे की सारी की सारी मिट्टी निकाल कर रिपोर्टिंग की थी। बहुत से कमेंट्स आए थे कि ऐसी रिपोर्टिंग के बाद ये पौधा सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो देखिए मेरे पौधे ने अच्छे से सर्वाइव किया। अभी तीन चार दिन पहले मैंने इसको बाहर की तरफ निकाल कर रखा और इसने अपने नए फ्लावर्स हैं वो भी प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर दिया। तो जिन मेरे दोस्तों ने ये वीडियो नहीं देखा, इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से वो वीडियो देख लीजिएगा। मेरे ग्राउंड फ्लोर से जो फर्स्ट फ्लोर है यहाँ पर थोड़ी सी धूप ज़्यादा रहती है। दिन के समय यहाँ हाफ डे से कुछ ज़्यादा देर की सनलाइट रहती है। तीन चार बजे के बाद यहाँ से जो सनलाइट है वो जाना स्टार्ट होती है। और इधर का जो मेरा बड़े वाला थ्री लेयर का जो स्टैंड है इसको अभी तक मैंने सेट नहीं किया, टाइम की कमी की वजह से बहुत लंबे समय से इसकी जो सेटिंग है वो पेंडिंग है। तो इस तरह से इसके ऊपर ये देखिए बहुत अच्छे से जो सिंगोनियम के प्लांट्स हैं सारे के सारे ग्रोथ कर रहे हैं। देखिए सभी छोटी बड़ी पत्तियों वाले अलग अलग जो कलरफुल लीव्स वाले सारे सिंगोनियम के पौधे बहुत अच्छे से ग्रोथ कर रहे हैं। और ये जो मैंने आपके साथ एक बॉक्सवुड पौधे कैसे बॉन्साई डेवलप की जाती है शेयर किया था, इस तरह से इसकी जो ग्रोथ है अब थोड़ी सी निकल कर आई है। जल्दी इसकी भी मैं कटिंग करूंगा। इसको जो शेप दी थी हमने वो शेप बिल्कुल सही इसने मेंटेन की है। और सबसे ज़्यादा जो धूप रहती है वो मेरे सेकंड फ्लोर पर रहती है। इस तरह से सेकंड फ्लोर है, मैंने अपनी ओवरव्यू की वीडियो में शेयर भी किया था। तो सुबह सात बजे के आसपास यहाँ पर धूप आना स्टार्ट हो जाती है और शाम जब तक छः सात नहीं बजते तब तक धूप नहीं जाती। सबसे ख़ास बात, तीनों फ्लोर में मैंने कभी भी अपने कोई भी ग्रीन नेट का इस्तेमाल गर्मी में भी नहीं किया। बस जो प्लांट की प्लेसमेंट है वो उनकी क्वालिटी के अकॉर्डिंग की जाती है। जो सन लविंग है उनको ऊपर की साइड पर, जो थोड़े से सेमी शेड प्लांट्स हैं उनको नीचे की साइड पर।
आप दोस्तों के साथ शेयर करने के लिए एक वीडियो मैंने और प्रिपेयर किया है, जिसके अंदर मैंने अपने सभी के सभी जो अडेनियम के पौधे, इनके जो कलर्स हैं वो शेयर किए। इन सभी पर देखिए फ्लावरिंग जो है वो बहुत अच्छे से स्टार्ट हुई है। हालांकि fertilizer को लेकर मेरा वीडियो जो ऑलरेडी बहुत से अवेलेबल है, इनकी किस तरह से केयर की जाती है, तो इसके ऊपर सभी कलर्स को लेकर भी जल्द ही आपके साथ एक वीडियो शेयर करूंगा। रेन लिली पर इस समय अच्छे से फ्लावरिंग स्टार्ट हुई है और जल्द ही जूही के पौधा भी मुझे साइन दे रहा है कि ये भी फ्लावरिंग पर आ जाएगा। जूही के पौधे का भी इस समय फ्लावरिंग सीजन है, बहुत जल्द ये पौधा फ्लावरिंग करेगा। ये देखिए बहुत बुशी सा एक पौधा है, घना पौधा है। एक प्लांट ने मुझे सुबह सुबह सरप्राइज दिया, वो ये वाला पौधा था। देखिए ये मिनी कामनी का पौधा है, मिनी कामनी इसको बोलते हैं, और इसको मैंने एक बॉन्जाई पोट में ग्रो किया था इस तरह से। इसके जो फ्लावर्स हैं देखिए थोड़ा सा पोट हिलने पर ही गिरने लगे, लेकिन बहुत अच्छे से इसने जो आज फ्लावरिंग है वो की है। बहुत खुशबूदार फ्लावर रहते हैं और हार्डी वैरायटी में से एक है, पूरा सन ईजिली टॉलरेट कर जाता है। चलिए अब घर के अंदर की तरफ चलते हैं और कुछ मेरे दोस्त अर्पित को बहुत मिस कर रहे थे बहुत दिन से। तो ये मेरा रूम रहता है इधर, और ये देखिए मुझे इसके उठने की आवाज़ आ चुकी थी पहले से ही, ये उठ चुका है। इसको अब बस रेडी होना है, तैयार होना है, इसको स्कूल जाना है। और इसका आज मन नहीं है वैसे जाने का, इतनी छुट्टियां हो चुकी हैं ना कोविड के कारण, फिर भी इसका मन नहीं करता जाने का स्कूल। अभी इसको लालच दिया गया है कि तेरे को सैंडविच अच्छे से टोस्ट बनाकर, सैंडविच बनाकर जो है वो पैक करके दिए जाएंगे, फिर ये स्कूल जाएगा। तो ये
गलत चीज है।
घर में रह घर में रहेगा तो मक्की की रोटी मिलेगी खाने को, स्कूल जाएगा तो सैंडविच मिलेंगे।
आ, तो ये ये तब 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 ये माना है कि ये सैंडविच लेके जा रहा है।
ये गलत है, बिल्कुल गलत है।
इस समय कुछ समय है आठ बजे के आसपास का, और बस ये वीडियो मुझे यहीं पर ख़त्म करना होगा। वीडियो ख़त्म करने से पहले ही देखिए इस तरह से मेरे Aprajita के जो फ्लावर्स हैं वो खिलने लगे हैं और ये भी ज़्यादा कुछ फैलाव में आने लगा है, पौधा झाड़ी नुमा तैयार होने लगा है। और इसके बाद मुझे अपने बेटे को स्कूल छोड़ने जाना होगा क्योंकि स्कूल अब ओपन हो चुके हैं। बस फिर उसके बाद ब्रेकफास्ट का समय होगा और ब्रेकफास्ट करने के बाद जो समय रहता है मेरे इस वीडियो को जो मैंने अभी शूट किया है इसको एडिट करने का, फिर आपके साथ शेयर करने का। तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.